नमस्कार, ज्योतिष विज्ञान के विशेष कार्यक्रम समयशास्त्र में आप सबका स्वागत है। मैं हूँ पंडित शीलभूषण शर्मा। आप जानते हैं कि ज्योतिष वर्तमान से भविष्य तक को जानने, समझने और बेहतर बनाने का विज्ञान है, लेकिन कैसे, यही आपको बताने में लगा है यह कार्यक्रम समयशास्त्र। आज इस कार्यक्रम की खास बातों में हम जानेंगे समयशास्त्र समाचार और राशिफल के अलावा बालारिष्ट होता है, बच्चों का जन्म होता है और जन्म के समय ही अरिष्ट दिखता ही दिख, दिख जाता है। लगातार बीमारियाँ होती हैं, कई बार कई बार दिक्कतें इतनी बढ़ जाती हैं कि माता पिता बेचैन हो जाते हैं कि अब क्या करें, डॉक्टर्स के पास दौड़ते दौड़ते समय बीतता है। बालारिष्ट का क्या है उपाय, क्या है विमर्श, दोनों जानेंगे। साथ ही जानेंगे समय सौभाग्य में कि ग्रह दोष होता है तो उसके लिए औषधि भी है। पूजा पाठ तो है ही, जब तब तो है ही, हम दान वान करते ही हैं, कई बार अंगूठी पहन लेते हैं, तमाम तरह के उपाय करते हैं, लेकिन ग्रह दोष के कारण कई बार रोग हो जाते हैं। ग्रह दोष के कारण कई बार रोग नहीं होते हैं तो कई बार बुरा समय दिखता है, और हमारे आचार्यों ने उसके लिए औषधि की व्यवस्था की है, औषधि स्नान की व्यवस्था की है। तो ग्रहों की शांति में, ग्रह दोष की शांति में किन औषधियों से स्नान करने मात्र से लगातार प्रतिदिन सालों दो साल तक स्नान करेंगे तो ग्रह का वो दोष खत्म हो जाएगा। ऐसे हम इस पर बात करेंगे समय सौभाग्य में। और समय ब्रह्मास्त्र में जानने का प्रयास करेंगे। जन्म के बाद बच्चा लगातार बीमार पड़ता हो, हमेशा बीमार ही रहता हो, साँसें फूलने लगती हो रोते रोते उसकी, तो क्या करें वो रामबाण उपाय कि बच्चे का स्वास्थ्य बेहतर हो जाए। लेकिन सबसे पहले जानेंगे वैदिक ज्योतिष गणनाओं पर आधारित ज्योतिषीय समय शास्त्र समाचार। आज अमृत योग युक्ता मार्गशीर्ष शुक्ल त्रयोदशी, दिन और नक्षत्र के संयोग से लुम्ब नामक योग आज। सब प्रकार की वस्तुओं के क्रय विक्रय के लिए आज शुभ मुहूर्त। भगवान शंकर की आराधना का प्रदोष व्रत आज। कल अकाल और अज्ञात मृत्यु प्राप्त परिजनों की मुक्ति के लिए पिशाच मोचन में श्राद्ध। पर्यटन के क्षेत्र में नई योजनाओं के संकेत। कर्नाटक और महाराष्ट्र में राजनीतिक अस्थिरता के योग। पर्वतीय क्षेत्रों में प्राकृतिक कोपजन्य दुर्घटनाओं के दुर्योग।
और इसी के साथ समयशास्त्र समाचार जरा विस्तार से जानेंगे। आज अमृत योग बना हुआ है। अमृत योग मतलब कोई भी कार्य करते हैं, कोई भी सत्कर्म करेंगे, कार्य का मतलब अच्छे शुभ कर्म करेंगे, तो उसके लिए उसमें जो थोड़े बहुत जो त्रुटियाँ होती हैं वो त्रुटियाँ नष्ट हो जाएँगी और उसमें अमृत मिल जाएगा, मान लो नया जीवन मिल जाएगा उस योग को, अगर कोई छोटा मोटा कोई योग आ भी रहा है तो। ऐसा आज मार्गशीर्ष मास के शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि है आज के दिन। आज गुरुवार का दिन है। कृत्तिका नक्षत्र में चंद्रदेव का संचरण, इन दोनों के संयोग से लुम्बक नामक योग या लुम्ब नामक योग बना हुआ है। ये योग आज दिन भर एक सामान्य भ्रम का वातावरण कायम करता है। शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी, कृत्तिका नक्षत्र, सिद्ध योग, कौलव करण और मेष राशि में चंद्रमा सुबह आठ बजकर छह मिनट तक, उसके बाद वृष राशि में प्रवेश करेंगे। ये पंचांग की स्थिति है आज। आज सभी प्रकार के वस्तुओं के खरीद फरोख्त की आज शुभ मुहूर्त बना हुआ है। आज प्रदोष व्रत सायं व्यापिनी प्रदोष है, इस कारण से भगवान शंकर की आराधना का अत्यंत शुभ दिन है आज। आज प्रदोष शिव प्रदोष है, जो प्रदोष करते हैं आज भगवान की आराधना सुबह भी करेंगे, शाम सूर्यास्त के बाद प्रदोष काल में भी करेंगे, उसका भोजन करेंगे। कल यानी आने वाले कल शुक्रवार को अकाल और अज्ञात मृत्यु प्राप्त परिजनों के मुक्ति के लिए पिशाच मोचन में श्राद्ध कर्म होंगे। कल पिशाच मोचन यात्रा का जो सनातन परंपरा है उसमें पिशाच मोचन की यात्रा का कल शुभ दिन है। वहां श्राद्ध कर्म ऐसे जो भी होते हैं अकाल और अज्ञात मृत्यु परिजन, उनके लिए ये श्राद्ध कर्म होते हैं। पर्यटन के क्षेत्र में नई योजनाओं के संकेत दिख रहे हैं। पौष संक्रांति रविवार को होने वाली है, आने वाले पखवाड़े में ये योजना दिखाई पड़ रही है। आने वाले पखवाड़े में कर्नाटक और महाराष्ट्र, इन दो जगहों पर, दो प्रांतों में या इनके बीच थोड़ा दक्षिण की ओर निकलें केरल के आसपास, तो यहां भी राजनीतिक अस्थिरता के योग दिखाई पड़ रहे हैं। यहां पर थोड़ी सी हलचल मचेगी। पर्वतीय क्षेत्रों में, हिमालयीन क्षेत्र कहें या जहां भी पर्वतीय क्षेत्र है, प्राकृतिक कोपजन्य दुर्घटनाओं के दुर्योग बने हुए हैं और इन पर्वतीय क्षेत्रों के नीचे रहने वाले यानी बिल्कुल सटे हुए इलाकों में भी प्राकृतिक जो प्रकोप हैं वो दिख सकते हैं, दिखने के योग बने हुए हैं। आने वाले पखवाड़े पौष संक्रांति इस बार रविवार को हो रही है।
इसी के साथ बात करें हम शुरू की चार राशियाँ, मेष, वृष, मिथुन और कर्क जातकों के लिए दिन कैसा रहने वाला। शुरुआत करें मेष राशि से। मेष जातकों के लिए महत्वाकांक्षाओं की पूर्ति करने में सहयोगी मिलेंगे आपको। अपनी महत्वाकांक्षाएँ आपकी जो हैं वो पूरी होती है, सहयोगी। लेकिन अगर फील्ड बदलना चाहते हैं अपने करियर का, कोई चुनाव का इस समय समझना समय ले रहे हैं, तो फैसला सोच समझ कर लेंगे। आज किसी भी काम में हड़बड़ी ना दिखाएँ। आज चंद्रमा आपके बा, आपके चंद्रमा आज आपके दूसरे भाव में जा रहा है, संक्रमण काल है, दुस्साहसपूर्ण कोई भी काम आपको आज नहीं करना चाहिए। बात करें वृष राशि की। वृष राशि के जातक कारोबार के लिए लाभकारी दिन है। आपके यहाँ चंद्रमा पहुँच रहे हैं। रुकावटों के बावजूद जो कल तक दिख रही थी, आज लक्ष्य हासिल करेंगे आप। सुबह आठ बजे के बाद से ही शुभ समाचार मिलने शुरू हो जाएँगे और आपकी सलाह को महत्व मिलता दिखाई पड़ रहा है अगर आप वृष राशि के जातक हैं। बात करें मिथुन राशि की। मिथुन जातकों के लिए आज शाम, आज तनाव और परेशानी से के दबाव से मुक्ति मिलती दिखाई पड़ रही है। शाम तक किसी अच्छे प्रोजेक्ट की शुरुआत भी हो सकती है। स्वाध्याय में रुचि बढ़ेगी आपकी और आत्मविश्वास कम ना होने दें, आत्मविश्वास बनाए रखें, समय बेहतर होता दिखाई पड़ रहा है। बात कर्क राशि की। कर्क जातकों के लिए व्यावसायिक क्षेत्र में आज अच्छा सहयोगी मिलेगा आपको। आज कर्क जातकों के लिए जो राशिश हैं, कर्क राशिश जो हैं, वो दसम से ग्यारहवें भाव में उच्च के होते दिखाई पड़ रहे हैं। इसलिए व्यावसायिक क्षेत्र में आपको सहयोगी तो अच्छा मिलेगा, लेकिन सम्मान में कमी की आशंका है। जो धनोपार्जन की का स्रोत है वो स्थिर होता हुआ, या अगर धनोपार्जन कोई स्रोत नहीं है आपके पास तो स्थिर स्रोत प्राप्त होता हुआ, ये दोनों स्थितियाँ बन रही हैं। दसम भाव से उच्च की ओर आता चंद्रमा, उच्चाभिलाषी आपका राशिश। और दूसरी बात यह कि आज फैसलों के लिए दूसरों पर निर्भर ना रहें, किसी अन्य पर निर्भर ना रहें। जो फैसले करने हैं बार-बार उसके लिए लोगों से पूछे नहीं, फैसले स्वयं लें, अच्छा होगा। बात करें इसी के साथ समय सूत्र में, समय सूत्र में समझेंगे बालारिष्ट के योग कुयोग। जब बालारिष्ट होता है, ज्योतिष शास्त्र कहता है आदवाद शाब्दात नराणाम आयुर्ज्ञातुम न शक्यते जप होम चिकित्साद्यैः बाल रक्षाम तु कारयेत।
बारह वर्ष की उम्र के भीतर बच्चों की आयु के संबंध में निश्चय नहीं हो सकता कि कितनी आयु भोग्य है, कितनी आयु शेष है। कई बार हम ज्योतिषी के पास परामर्श लेने पहुँचते हैं और सबसे पहला सवाल जो होता है, कुछ सवालों के अगर जानकारी नहीं लेनी है, कितनी लंबी आयु है, और ये लंबी आयु इसकी गणना नहीं हो सकती, बारह वर्षों तक तो करना भी नहीं चाहिए। इस समय जप, होम, चिकित्सा, शांति कर्म आदि से बालक की रक्षा करनी चाहिए। जप, होम, चिकित्साद्यैः बाल रक्षाम तुकारेत। चिकित्सा मतलब डॉक्टर्स के पास जाकर जप करके, होम करके, दान करके ही बालक के प्राण की रक्षा, जीवन की रक्षा इस समय अगर कोई संकट काल आता है तो करनी चाहिए। सामान्यतः अगर जन्म कालों कल काल में चारों केंद्रों में पापग्रह के साथ युक्त चंद्रमा हो, चारों केंद्र जो होते हैं लग्न, चतुर्थ, सप्तम, दसम, चंद्रमा यहां पापग्रह युक्त हो किसी घर में तो बालारिष्ट होता है। तो बच्चे को जन्म के बारह दिक्कत दिखाई पड़ती है। लग्न और सप्तम भाव क्रूर ग्रह युक्त हो या लग्न और सप्तम पापग्रतरी में हो, उसके अगल बगल पाप ग्रह बैठे हो और चंद्रमा अगर शुभ युक्त ना हो, ध्यान रहे बालारिष्ट का महत्वपूर्ण का महत्वपूर्ण कारक चंद्रमा का अशुभ हो जाना होता है। अगर शुभ युक्त ना हो तो भी बालारिष्ट होता है। अष्टमेश से दृष्ट लग्नेश हो तब भी बाल चंद्रमा जिस घर में बैठा हो, यानी राशि के स्वामी, लग्न के स्वामी, चंद्रमा अथवा और या लग्न के द्रोस्काण के स्वामी निर्बल हो गए हों, छठे, आठवें, बारहवें भाव में बैठे हों, तो भी बालक के की आयु रक्षा का उपाय करना ही चाहिए। किसी प्रकार के अशुभ ग्रह युक्त चंद्रमा पांचवें, सातवें, नवें, बारहवें भाव में, पांचवें, सातवें, नवें, बारहवें भाव में बैठा हुआ हो, अशुभ ग्रह से युक्त चंद्रमा या आठवें भाव में बैठा हुआ हो तो भी बालक को अरिष्ट होता है, बचपन में ही अरिष्ट होता है। ऐसे में कुंडली का सम्यक परीक्षण कराकर भगवान शंकर और माता दुर्गा की आराधना करनी चाहिए। दुर्गा को जीवित पुत्रिका कहते हैं। भगवती पुत्र, मरे हुए पुत्रों को जिलाने वाली माता मानी जाती हैं। माता दुर्गा की आराधना करनी चाहिए। भगवान शंकर के पूजा क्रम में, श्री शिव पूजन के क्रम में अगर करना है तो महामृत्युंजय मंत्र का जप और महामृत्युंजय स्तोत्र का पाठ किम में यवम करिष्यति। ये जो पाठ है वो पाठ करना चाहिए, महामृत्युंजय मंत्र का जप और महामृत्युंजय मंत्र का स्तोत्र का पाठ। यह ध्यान रहे कि ये दोनों अगर आप कर सके तो खुद करें, पूरे विधि विधान से, नहीं कर सके तो अपने आचार्यों से कराएं। निश्चय ही दीर्घ जीवन बच्चे को देता है, दीर्घायु देता है। श्री दुर्गा सप्तशती का संपुटित पाठ करना चाहिए। संपुटित पाठ बालक ग्रहा विभूषा बालक ग्रहादिभीतानाम बालानाम शांतिकारकम संघात भेदे मैत्री करणमुत्तमम, ये मंत्र है। इस मंत्र से संपुटित श्री दुर्गा सप्तशती का पाठ करना चाहिए। छठे, आठवें और बारहवें भाव में जो भी शुभ ग्रह हो, छठे, आठवें, बारहवें भाव में जो भी शुभ ग्रह हो, उनके शांति के लिए ग्रह और राशिश, उस राशि के स्वामी और ग्रह के स्वामी की वस्तुओं का दान अवश्य करना चाहिए बारह वर्षों तक। अगर अरिष्ट दिखता है तो भगवान शंकर की आराधना, माता दुर्गा की आराधना लगातार करने से किसी भी प्रकार के अरिष्ट का शमन हो जाता है। चर्चा हम आगे जारी रखेंगे, किंतु बात करें सिंह कन्या तुला और वृश्चिक जातकों के लिए दिन कैसा रहने वाला है। बात सिंह राशि से। अनावश्यक वाद विवाद से आपको दूर रहना चाहिए। अदालती मामलों में सफलता मिलती दिखाई पड़ रही है अगर आप सिंह राशि के जातक हैं। बढ़े हुए काम के दबाव में आज दिन भर आप व्यस्त रहेंगे और ये जो काम का दबाव बढ़ रहा है सिंह राशि के जातकों के लिए, उनमें दसम भाव में चंद्रमा उच्च का आता दिखाई पड़ रहा है। आप पर ज्यादा चार्ज आएगा, आपको ज्यादा प्रभार मिलेगा और काम भी बढ़ेगा। आप निजी संबंधों को बिल्कुल समय नहीं दे पाएंगे, इसलिए पहले से तैयार रहें माफी मांगने के लिए। बात कन्या राशि की, कन्या जातकों के लिए सही प्रकार के मसले जो भी घरेलू हैं एक एक करके हल होते नजर आएंगे। बातचीत से, वार्तालाप से, मिलजुल कर बात करने से निश्चित रूप से समस्याएं सुलझती जाएंगी, जो भी घरेलू समस्याएं हैं। आज अधिकारियों से जो आपका पूर्व परिचय है उसका लाभ उठा पाएंगे, उसका लाभ मिलेगा आपको। और शाम तक किसी विशेष प्रियन से मिलने का अवसर भी मिलता दिखाई पड़ रहा है कन्या जातकों को। आज छठे भाव से पांचवें भाव में आते चंद्रमा, उच्च के आते चंद्रमा।
बात तुला राशि की, तुला जातकों के लिए धन संबंधी समस्या थोड़ी तंग करती दिखाई पड़ रही है। किसी भी प्रकार का व्यवसायिक पक्ष हो, व्यवसायिक मामला हो, बड़ों की सलाह अवश्य लें, अपने मन से कूद कर कोई काम ना करें। और आज अगर किसी प्रकार की बेबसी हो, किसी प्रकार की लाचारी हो, किसी प्रकार समय कमी हो, तो उसे प्रकट ना करें। अपनी बेबसी आज छुपा कर रखना जरूरी है, नहीं तो लोग इसका लाभ उठा जाएंगे। व्यर्थ के आयोजनों से आज अपने को बचाना चाहिए, दूर रहना चाहिए, खुद को रखना चाहिए। अगर आप तुला राशि के जातक हैं तो बेवजह के कई आयोजन होते हैं, उसमें अगर आप आपके न जाने से काम चल सकता हो तो आप ना जाएं, वो बेहतर होगा। बात वृश्चिक राशि की। वृश्चिक जातकों के लिए पारिवारिक तनाव के आसार दिखाई पड़ रहे हैं। आज का दिन घर परिवार में थोड़ा उलझे रहेंगे। छठे भाव से सातवें भाव की ओर जा चंद्रमा। जीवन साथी से ताकत मिलती दिखाई पड़ रही है और व्यावसायिक जोखिम नहीं लेना ही ठीक रहेगा। किसी प्रकार का आज कोई भी रिस्क ना लें। आज सट्टा वट्टा तो बिल्कुल ना खेलें, खेलते हो तो खेलना ही बेकार है, लेकिन अगर खेलते हो तो ना खेलें। और इस तरह कोई भी चीज़ें जिसमें आपको लगता है कि वो रिस्क, रिस्क गेन है, तो आज इस तरह का कोई जोखिम ना उठाएं, रिस्क ना लें, व्यापारिक रिस्क ना लें। बात करें इसी के साथ समय सौभाग्य में ग्रह दोष की शांति के लिए हम जप करते हैं, पूजन करते हैं, पाठ करते हैं, दान करते हैं, होम करते हैं, साथ में कई बार अंगूठियां पहनते हैं, माले पहनते हैं, तमाम उपाय करते हैं। आज हम जानेंगे सिद्धौषधे रोगा नश्येयुः मंत्र तो भयम। सिद्ध जो सिद्ध औषधियां हैं वो रोग जनित भय नष्ट करती हैं। दवाएं अगर हम खाते हैं तो किसी भी प्रकार का जो रोग है वो दूर होता है। उन रोगों के लिए दवा दवा बने हुए हैं, औषधि बनी हुई है। आयुर्वेद में, एलोपैथ में, होम्योपैथ में ये दवाएं बनी हुई हैं, खाते हैं, रोग से हम मुक्ति मिलती है। तथा स्नान विधानेन, उसी प्रकार स्नान मात्र से, औषधि स्नान से ग्रह दोष प्रणश्यति, ग्रहों का दोष भी नष्ट हो जाता है, ग्रहों का दोष भी समित होता है, ग्रहजनित दोष भी नष्ट होने लगते हैं। फलित ज्योतिष के जो आचार्य हैं उनका मत है कि जो भी ग्रह अरिष्ट कारक है उस ग्रह की औषधि से स्नान करना लाभ देता है। जो भी ग्रह अरिष्ट कारक है यानी बुरा फल देने वाला है, उसकी औषधि से स्नान करना लाभ देता है। साथ ही जो ग्रह आपका कारक ग्रह है, आपका, आपके लिए अच्छा ग्रह है, उस ग्रह की औषधि से स्नान करना ग्रह के शुभत्व को बढ़ा देता है, ग्रह की ताकत बढ़ा देता है। हम जानेंगे कौन-कौन से ग्रह के लिए क्या-क्या है, औषधियां कौन-कौन सी हैं, जो जल में डालकर थोड़ा-थोड़ा, बिल्कुल चुटकी चुटकी से कम, थोड़ा-थोड़ा डालेंगे और डाल करके जो बाल्टी में डाल देंगे, पानी भर देंगे, आराम से स्नान करेंगे। अब इसका कोई मतलब नहीं कि हम शावर्स लेते हैं जी, हम कैसे बाल्टी में नहाएं। आप बाल्टी में लाएं नहाएं। बात करें सूर्य की, सूर्य की तो बड़ी इलायची, शहद, देवदार, खस, केसर, मुलेठी, कनेर के फूल, लाल वाले मिल जाए बेहतर, मेनसिल की छाल, ये है सूर्य ग्रह के ये औषधियां हैं। जितनी मिल जाएं उतना थोड़ा थोड़ा सुई के नोक के बराबर थोड़ी चीजें डाल दें, थोड़ा आधी डाल सकते हैं, बहुत महंगे होंगे थोड़ा कम डालेंगे। शहद एक चम्मच डाल दिया करें और स्नान करें। सूर्य का दोष, सूर्य अगर अशुभ है तो अशुभत्व खत्म होगा, सूर्य अगर शुभ है तो शुभत्व में वृद्धि होगी। बात चंद्रमा की, चंद्रमा के लिए खिरनी का जड़, पंचगंध, गज मद, शंख सीप, सफेद चंदन, स्फटिक, ये पानी में डाल दें। स्फटिक होता है पत्थरनुमा, डालें, अगले दिन फिर उसको निकाल के फिर दोबारा डालें। ऐसी चीजें दोबारा डाली जा सकती हैं। सफेद चंदन ले लें एक लकड़ी, और रोज उसको डालें पानी में, दस मिनट छोड़ दें नहाने के पहले और फिर नहा लें, फिर उसको निकाल कर रख दें। ये सारी चीजें जो इसमें शंख जो है वो डाल दें दस मिनट के लिए पहले नहाने के, फिर नहाएं और फिर बाद में रख दें। ऐसी चीजें चंद्रमा के जो भी मिल जाए, जितनी मिल जाए, चंद्रमा का दोष दूर करेंगी। मंगल के लिए बिल्व की छाल, बेल की छाल, रक्तचंदन, सिंगरफ और मौलश्री। बुध के लिए गोमय, मधु, अक्षत, मोती और गोरोचन आता है, गोरोचन मिलता है पूजा के दुकान पर। अब ये चीजें बुध को के दोष को दूर करने के लिए, वाणी का दोष होता है बुध का विशेष रूप से प्रभाव, वाणी की का प्रभाव खत्म होने लगता है, तो ये चीजें, या फिर जो लड़खड़ा कर बोलते हैं, जो हकलाते हैं, उनके लिए ये काफी फायदेमंद होता है। बात करें गुरु के लिए, मालती की का फूल, पीली सरसों, मुलहठी और मधु, ये गुरु के दोष को खत्म करता है अगर इनसे स्नान किया जाए तो।
और शुक्र दोष युक्त है, गुरु दोष युक्त होगा तो कन्या का विवाह जल्दी नहीं होता। और जिन कन्याओं का विवाह जल्दी नहीं होता वो प्रतिदिन मालती के फूल, पीले सरसों, मुलहठी और शहद यानी मधु डालकर स्नान करें वर्ष भर, बाकी पूजा पाठ करते रहें, विवाह के मुहूर्त लग्न जल्दी तैयार होगा और विवाह भी की कामना भी पूरी होगी। बात शुक्र की करें, शुक्र दोष होता है तो कई बार लड़कों का विवाह नहीं होता। वो जो एग्रेशन है, जो जो इसको बोले हम कि काम करने का क्षमता है, इच्छा है, जो प्रबल दृढ़ इच्छा शक्ति है, उसमें कमजोरी कमी आने लगती है। इलायची, मैनसिल, किसी भी प्रकार के जो वृक्ष, नाना प्रकार के वृक्ष उपलब्ध हैं, उनकी जड़ और केसर ये डालकर पानी में स्नान करना चाहिए शुक्र दोष के शमन के लिए। बात शनि की, काले तिल, लोहबान, सौंफ और धान का लावा। काले तिल, लोहबान, सौंफ और धान का लावा, ये पानी में डालकर स्नान करने से शनि का दोष खत्म होता है। राहु केतु के लिए लोहबान, तिल के पत्ते और कस्तूरी ये डालकर स्नान करना चाहिए। बात करें धनु, मकर, कुंभ और मीन जातकों के लिए दिन कैसा रहने वाला है। बात धनु राशि की, धनु जातकों के लिए आज लेन देन के मामले प्राथमिकता से निपटाने चाहिए। अगर किसी भी प्रकार का लेन देन है तो आज ऐसा नहीं कि टालें, ठीक है दस बजे करेंगे, ठीक है ग्यारह बजे करेंगे, इससे बचने का प्रयास करना चाहिए। प्राथमिकता, प्रायोरिटी होनी चाहिए आज लेन देन के मामले की। दूसरों के भरोसे काम को बिल्कुल नहीं छोड़ना चाहिए। आज अगर आप धनु राशि के जातक हैं, इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखें, आपके पंचम भाव से छठे भाव में जा रहे हैं चंद्रमा। नए प्रयोगों के लिए आज बिल्कुल प्रतिकूल समय है। वैसे भी शनि की साढ़े साती चल रही है, विरोधियों को अवसर मिलता दिखाई पड़ रहा है। अगर आप किसी भी प्रकार का नया प्रयोग करें या दूसरों के भरोसे काम छोड़ दें। बात मकर राशि की, मकर जातकों के लिए कला के प्रति आपका रुझान बढ़ता दिखाई पड़ रहा है। स्थिति में नए बदलाव के आसार बने हुए हैं। सामाजिक दायित्व की समझ जगेगी आपको। किसी मित्र के आग्रह को, अगर कोई व्यक्तिगत आग्रह मित्र करता है तो ना टालें, नहीं तो ये मित्रता शत्रुता में बदलती दिखाई पड़ रही है। बात कुंभ राशि की, कुंभ जातकों के धन वसूली का अच्छा अवसर है, लेन देन का विवाद सुलझेगा आपका, व्यवसाय का विस्तार होता दिखाई पड़ रहा है और किसी प्रियजन की से जो शिकायतें हैं आपकी वो दूर होती दिखाई पड़ रही है। अगर आप कुंभ राशि के जातक हैं तो निश्चित रूप से यह समय आपके लिए बेहतर, क्योंकि चौथे भाव में उच्च का होता दिखाई पड़ रहा है चंद्रमा।
बात मीन राशि की, मीन जातकों के लिए कई दिनों से काम अटके पड़े हैं, वो पूरे होते दिखाई पड़ रहे हैं। संतान के कार्यों से खुश मिलेगा, संतुष्ट होंगे आप। आज कहीं का प्रवास करना चाहते हैं, कहीं दूर यात्रा पर निकलना चाहते हैं तो टाल देना ठीक रहेगा, अगर टल सकता है तो। शाम के बाद काम की खबर, काम बनने की खबर से मन उत्साहित होता, मन में उत्साह आता दिखाई पड़ रहा है मीन जातकों को। बात इसी के साथ समय ब्रह्मास्त्र की। जन्म के बाद कई बार शिशु लगातार बीमार रहता है, रोते रोते कई बार सांसें फूल जाती है, दम फूलना इसको बोलते हैं। और ये बीमारी बार बार दौड़ना पड़ता है, डॉक्टर के पास आना पड़ता है, लगता ही नहीं, समझ में नहीं आता क्या करें, कैसे करें, कैसे संभाल लें बच्चे को। और खासकर मौसम परिवर्तन के समय तो बिल्कुल दिक्कत होने लगती है। वैसे सबको दिक्कत होती है कि ये दिक्कतें बच्चों को, किस कुछ कुछ बच्चों को बढ़ जाती है। डॉक्टर के पास तो जाना ही पड़ेगा, वो तो डॉक्टर ही इलाज करेंगे उसका, लेकिन उसके अलावा गुरुवार के दिन को छोड़ दें, गुरुवार को ना करें जो उपाय बता रहा हूं। जब चंद्रमा गोचरवश घूमता हुआ बच्चे की जन्म राशि के तीसरे, छठे, आठवें या बारहवें भाव में ना हो, यानी पहले, दूसरे, चौथे, पांचवें, सातवें, नौवें, दसवें, ग्यारहवें भाव में चंद्रमा हो बच्चे की राशि से, तो उस दिन से शुरुआत करें। और उस दिन गुरुवार का दिन नहीं होना चाहिए, शनिवार हो सकता है, रविवार हो सकता है, गुरुवार नहीं होना चाहिए। छोड़कर गुरुवार को सात दिनों तक सूर्यास्त की तीन घड़ी तक, सूर्यास्त के बाद के बहत्तर मिनट तक, ध्यान रहे समय का, सूर्यास्त के बाद के बहत्तर मिनट तक नीम नीम के पत्ते, पीली सरसों और लौंग, नीम के पत्ते, पीली सरसों और लौंग, ये बच्चे के पास में इसको धूप दें, वहां जला दें। कपूर में जलाना बेहतर होता है और लकड़ी का धुआं नहीं होना चाहिए, वहां पर जला दें धूप के समान। और बच्चे के सिर पर हाथ फेरें। मंत्र है नमो भगवती शिशुवत्सले मोचिनी मोचिनी स्वाहा, नमो भगवती शिशुवत्सले मोचिनी मोचिनी स्वाहा। ये मंत्र भगवान के हाथ, बच्चे के सिर पर हाथ 21 बार फेरते हुए मंत्र को जपें, बच्चा ठीक होने लगेगा। उसके स्वास्थ्य के जो बिगड़ रहा है बार बार, उसमें सुधार आएगा, दवा काम करेगी। जीवन को खुशियों से भरने वाला ये ज्योतिष विज्ञान ऋषियों की अद्भुत then है। उसका लाभ लेने के लिए लेकिन जगना जरूरी है, लगना जरूरी है, तभी आप संभव कर सकते हैं किसी भी असंभव कार्य को। इसके लिए जरूर देखते रहिए समयशास्त्र, आपका समय बेहतर होने के योग बनेंगे और खुशियां आप तक जरूर पहुंचेंगी। चलते रहिए समय के साथ। चरैवेति चरैवेति। नमस्कार।